प्रकाश तलवार अपनी किताब ट्रैवल एंड टूरिज्म मैनेजमेंट की फोर्थ वॉल्यूम में लिखते हैं, जुड़वा द्वीप उस जगह का एक आदर्श उदाहरण है जहां इतिहास और प्रकृति मिलते हैं। शांति वह है जो दमन और दीव द्वीप समूह के समुद्र तटों का प्रतीक है। दमन चार शताब्दियों से अधिक समय तक पुर्तगाली उपनिवेश रहा और 1961 में भारतीय संघ में शामिल हो गया। नमस्कार, मेरा नाम है Prateeksha और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 2 फरवरी है और आज की तारीख का संबंध है भारतीय द्वीपों पर पुर्तगाली आधिपत्य की घटना से। बात शुरू होती है यूरोप और अफ्रीकी देशों के साथ भारत के मसालों और कपड़ों के व्यापार से। इसके लिए 15वीं सदी में भारत से यूरोप तक लैंड रूट का इस्तेमाल होता था, लेकिन चौदह में कॉन्स्टेंटिनोपल यानी कुस्तुनतुनिया यानी आज के इस्तानबुल पर तुर्की के उस्मानियों का कब्जा हो गया। उस्मानी सुल्तान मेहमद द्वितीय ने यूरोप की बुनियाद हिला दी थी। कुस्तुनतुनिया इसके पहले तक बाइजेंटाइन एम्पायर की राजधानी थी। उस्मानी लोग भारत से आने वाले माल पर भयंकर टैक्स लेने लगे। यूरोप वालों को ये सामान महंगा पड़ने लगा और आखिरकार उस्मानियों की वजह से इस लैंड रूट से व्यापार बंद हो गया। दूसरी तरफ यूरोप के वेनिस और जेनीवा भी एशिया के साथ जमीनी रूट से व्यापार कर रहे थे, जिससे कई यूरोपीय देशों, खासतौर पर स्पेन और पुर्तगाल को दिक्कत थी। इनके पास अब एक ही रास्ता था, समंदर का। पुर्तगाल और स्पेन के शासक समुद्री रास्तों से दुनिया के दूसरे हिस्सों को खोजने के लिए अपने नाविक भेजा करते थे। खुशी-खुशी इन लंबी यात्राओं की फंडिंग की जाती थी। स्पेन से एक नाविक चला था, नाम था कोलंबस। इरादा भारत पहुंचने का था, लेकिन पहुंच गया अमेरिका और अमेरिका की खोज हो गई। कोलंबस को आखिर तक यही लगता रहा कि उसने भारत की खोज कर ली है। इसके बाद चौदह सौ सत्तासी में पुर्तगाल से एक समुद्री यात्री भारत के लिए निकला, नाम बार्थोलोमियो डियास। ये अफ्रीका के किनारे किनारे चला और साउथ अफ्रीका के एक द्वीप तक पहुंच गया। इस द्वीप को नाम दिया गया केप ऑफ होप। बार्थो ने करीब आधी दूरी तय कर ली थी, लेकिन भारत तक नहीं पहुंच सका। इसके बाद साल चौदह सौ सत्तानवे में पुर्तगाल से एक और समुद्री यात्री ने सफर शुरू किया, वास्को-डि-गामा। उस वक्त पुर्तगाल के शासक थे मैनुअल प्रथम। 8 जुलाई चौदह सौ सत्तानवे को पुर्तगाली नाविक वास्को-डि-गामा ने भारत की तरफ कूच किया। पुर्तगाल का लिस्बन शहर जैसे कोई त्योहार मना रहा था। ये पुर्तगाल की राजधानी भी थी और बंदरगाह भी। लिस्बन के लोग लाखों की तादाद में सैनिकों और नाविकों को विदा करने के लिए समंदर किनारे पहुंच रहे थे। चार बड़े जहाज अपना सफर शुरू करने वाले थे, जिनमें तोप, जरूरी सामान और नक्शे रखे गए थे। अफ्रीका के तटों का वो नक्शा भी था जिसे किंग मैनुअल के पहले पुर्तगाल के शासक रहे प्रिंस हेनरी ने तैयार करवाया था। तमाम समुद्री अभियानों के बाद इन्हीं के सहारे यात्रा शुरू की गई।
Film Pirates of the Caribbean का कोई सीन याद कर लीजिए, वैसा ही समुद्री सफर इन जहाजों का भी था। वास्को डिगामा पहले आशा अंतरीप यानी केप ऑफ गुड होप और फिर मेडागास्कर और अफ्रीका के बीच से होते हुए मोजाम्बिक और फिर केन्या तक पहुंच गया। यहां वास्को डिगामा की मुलाकात एक गुजराती व्यापारी अब्दुल मनीक से होती है। ये समुद्री इलाका मनीक की फिंगर टिप्स पर था, यानी उसे अच्छे से रटा हुआ था। मनीक की मदद से वास्को डिगामा हिंद महासागर को पार करते हुए India में केरल के कालीकट पर पहुंचता है। करीब 10 महीने के लंबे सफर में 12,000 मील की दूरी तय करने और दर्जनों साथियों को खो देने के बाद तारीख थी 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे। आज इस कालीकट को कोझिकोड कहते हैं। इस वक्त तक भारत से अरब के व्यापारी व्यापार किया करते थे। ये पहली बार था कि कोई यूरोपियन व्यापारी सीधे भारत आया था। जिस तट पर वास्को डिगामा पहुंचा था उसे मालाबार तट कहते हैं और उस वक्त इस पूरे इलाके यानी कालीकट का स्थानीय शासक था जमोरिन। जमोरिन दरअसल एक उपाधि थी जो इस हिंदू शासक को पुर्तगालियों ने ही दी थी। जैसे मुगल शासक को बादशाह कहा जाता है, हिंदू शासक को राजा या महाराजा, वैसे ही पुर्तगाल में शासक को जमोरिन कहा जाता है। जमोरिन ने वास्को डिगामा का शानदार स्वागत किया, उसकी आवभगत में कोई कमी नहीं छोड़ी। वजह कि पहली बार विदेशियों से व्यापार करने का कोई दूसरा विकल्प मिला था। जब वास्को डिगामा ने जमोरिन से भारत में व्यापार बढ़ाने की बात कही तो जमोरिन ने व्यापार करने की हामी तो भर दी, लेकिन कोई फैक्ट्री वगैरह लगाने से मना कर दिया। वजह अरबी व्यापारियों का प्रभाव और उनका कंट्रोल। दूसरी वजह यह कि जिस वास्को डिगामा को राजा ने शाही यात्री समझा था, उसने राजा को बड़ी तुच्छ भेंट दी। लाल रंग की हैट, पीतल के कुछ बर्तन, कुछ किलो चीनी और शहद। जमोरिन और लोकल जनता ने समझा कि वास्को डिगामा एक अदना सा समुद्री लुटेरा है। कई पुर्तगालियों को मार डाला गया। हालांकि उसकी तोपों का जवाब जमोरिन के पास नहीं था। जब वास्को डिगामा ने गुस्सा कर तोपों से हमला कर दिया तो राजा जमोरिन को शहर के अंदर भागना पड़ा। इसके बाद वास्को डिगामा वापस पुर्तगाल चला गया, दो चीजें लेकर, एक बहुत सारे मसाले और जड़ी बूटियां। कहा जाता है कि जितना सामान लेकर वास्को डगामा पुर्तगाल गया था उसकी बिक्री से उसे आने जाने का खर्च निकालकर 60 गुना मुनाफा हुआ था। और दूसरी चीज जो वास्को डगामा लेकर गया था वो था एक सीख, ये कि अरब से जो भी जहाज भारत व्यापार करने आते हैं उनके पास ज्यादा हथियार नहीं होते। इन 1500 से ज्यादा अरबी जहाजों का उद्देश्य सिर्फ व्यापार का होता है, इसलिए अगर एक मजबूत नौसेना लेकर इन पर हमला कर दिया जाए तो भारत में व्यापार के लिए मनमाना रास्ता खुल जाएगा। किंग मैनुअल ने स्पेन की महारानी इजाबेला और शाह फर्डिनेंड को खत लिखा। ऊपर वाले के करम से वो व्यापार जो इस इलाके के मुसलमानों को मालदार बनाता है, अब हमारी सल्तनत के जहाजों के पास होगा और ये मसाले तमाम ईसाई दुनिया तक पहुंचाए जाएंगे। लेकिन सवाल ये था कि दसियों हजार किलोमीटर दूर से व्यापार होगा कैसे? ऊपर से अरबी जहाजों का समुद्री इलाकों पर कब्जा भी चिंता की बड़ी बात थी। इसके बाद पुर्तगाल में भारत से व्यापार करने के लिए साल चौदह सौ अट्ठानवे में ही एक कंपनी बनाई गई। नाम था एस्तादो दी India.
इस पुर्तगाली कंपनी का व्यापार के अलावा एक उद्देश्य और भी था, धार्मिक और राजनीतिक प्रभाव बढ़ाना। उस्मानियों के हमले और कुस्तुनतुनिया के पतन से हुई ईसाइयत की हानि का हर्जाना भी अब भारत से वसूला जाना था। साल 1500 में पेड्रो अल्वारेस काबराल भारत आया, तेरह जहाज और काफी तादाद में हथियारबंद सैनिकों के साथ। काबराल को पुर्तगाली बादशाह ने लिखित संदेश भेजा, तुम्हें समंदर में मक्का के मुसलमानों का जो भी जहाज मिले उस पर हर संभव कब्जा करो और लादे गए माल और जहाज पर मौजूद मुसलमानों को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करो, उनसे जंग करो और जितना भी हो सके उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करो। पेड्रो ने दो दिनों तक कालीकट पर बमबारी की। लोग जगह छोड़कर भागने को मजबूर हो गए। इसके बाद पेड्रो कोचीन के राजा से मिला, जिसे अब कोच्चि कहते हैं। ये केरल के एर्नाकुलम जिले का एक बंदरगाह है। इसके अलावा पेड्रो कर्नाटक के कन्नूर भी गया। यहाँ से तत्कालीन शासक से भी मिला। इसी दौरान इसने अरब के एक व्यापारी जहाज पर हमला भी किया और उसे जीतकर भारतीय राजाओं को तोहफे में दिया। भारतीय राजा पेड्रो से डरे हुए थे। उन्होंने पेड्रो को अपने यहाँ व्यापारिक ठिकाने स्थापित करने की अनुमति दे दी। इसके बाद पेड्रो काफी सामान लेकर वापस चला गया। पेड्रो के मसालों से लदे जहाज जब पुर्तगाल पहुंचे तो लिस्बन में जश्न मनाया गया और वेनिस में मातम। कारण कि समुद्री व्यापार हिंद महासागर और भारत के दक्षिणी तटों पर पुर्तगालियों का प्रभुत्व जमने लगा था। इसके बाद साल 1502 में वास्को-डि-गामा वापस भारत आया और 1503 में कोचीन में पहली पुर्तगाली फैक्ट्री लगाई। ये फैक्ट्री दरअसल कारखाने नहीं होते थे, गोदाम आप इनको कह सकते हैं। यहाँ बस क्षेत्रीय लोगों से सामान खरीद कर उसे स्टोर किया जाता था और बाद में उसे पुर्तगाल भेज दिया जाता था। फैक्ट्री लगाने के बाद वास्को-डि-गामा वापस पुर्तगाल चला गया। साल 1505 में पुर्तगाल के किंग एमेनुएल ने फ्रांसिस्को डी एल्मीडा को भारत भेजा, पुर्तगाली कंपनी का पहला वाइसराय या गवर्नर बनाकर। इसने ब्लू वाटर पॉलिसी बनाई। इस पॉलिसी का मुख्य उद्देश्य था अरबी जहाजों को समुद्र के रास्ते भारत में व्यापार करने से रोकना। इसी के तहत हिंद महासागर में अरबी जहाजों पर हमले होने लगे, उन पर कब्जा किया जाने लगा और दूसरा उद्देश्य था भारत में राजनीतिक आधिपत्य जमाना। कालीकट के शासक जमोरिन और उसके लोगों ने वास्को-डि-गामा की पहली यात्रा के वक्त तमाम पुर्तगालियों को मारा था। दूसरा, जब फैक्ट्री लगाई गई तो उसका भी विरोध किया गया। और तीसरा ये कि कोचीन और कालीकट के शासकों में 1503 में भिड़ंत हो चुकी थी, जिसमें कालीकट के जमोरिन का पड़ला भारी पड़ा था। इन्हीं वजहों से 1504 में कोचीन का युद्ध हुआ, जिसमें एक तरफ जमोरिन और दूसरी तरफ थे उसके दो दुश्मन। केरल तब मसालों में काली मिर्च के व्यापार के लिए बहुत मशहूर था। साल 1504 में मार्च से लेकर जुलाई तक कोचीन का युद्ध लड़ा गया था। ये युद्ध पुर्तगालियों ने कोचीन के राजा तिरुममपारा के साथ मिलकर कालीकट के शासक जमोरिन के खिलाफ लड़ा था, यानी पुर्तगाल प्लस कोचीन वर्सेस कालीकट, यानी आज का कोझिकोड। इस युद्ध में जमोरिन की हार हुई और इसी के साथ कोचीन पर पुर्तगालियों का अधिकार हो गया। कोचीन के युद्ध में मिली जीत को ही भारत में पुर्तगाल के राजनैतिक दखल की असली शुरुआत बताया जाता है। अब हम आते हैं दीव के युद्ध पर। साल 1526 में जब बाबर भारत में मुगल सल्तनत के पैर जमा रहा था, तब पुर्तगाल कई तटीय इलाकों पर पहले ही अपने कदम मजबूत कर चुका था। भारत में पुर्तगाल के आगमन के बाद या फिर कोचीन के युद्ध के बाद पूरी दुनिया में स्थितियां काफी बदल चुकी थी। सोने की चिड़िया को लूटा जा सकता है, दुनिया ये बात समझ चुकी थी। लेकिन इधर जमोरिन पुर्तगालियों से बदला लेना चाहता था। अरब के लोगों का व्यापार भी पूरी तरह से चौपट हो गया था। पुर्तगालियों के कारण वेनिस का व्यापार भी बर्बाद हो रहा था, यानी अब चारों तरफ से मिलकर पुर्तगालियों को लोग खदेड़ना चाहते थे। इस वक्त तक पुर्तगाल ने दूसरे वाइसराय अल्फांसो डी अल्बुकर्क को भारत भेज दिया था। उधर गुजरात के सुल्तान महमूद बेगड़ा ने दीव का गवर्नर मलिक अयास को नियुक्त किया था। मिस्र के मामलूक साम्राज्य के लोग भी पुर्तगालियों के खिलाफ लड़ने को तैयार थे। वजह वही कि उनका व्यापारिक नुकसान हो रहा था। मामलूकों का लीडर आमिर हुसैन कई सैनिकों और जहाजों के साथ साल 1505 में गुजरात के लिए रवाना हुआ और साल 1507 में दीव पहुंचा। मलिक अयाज से मदद की गुहार लगाई। पुर्तगाली भी कोचीन के साथ साथ समुद्री रास्तों से होते हुए दमन और दीव पर भी अपना कब्जा करना चाहते थे। साल 1508 में पुर्तगाली जहाजों का सामना जमोरिन और मामलूकों से महाराष्ट्र के चौल में हुआ, जिसे चौल का युद्ध कहते हैं। इसमें पुर्तगालियों की हार हुई। फ्रांसिस्को डी अल्मीडा के पुत्र लोरेंजो डी अल्मीडा की इस युद्ध में मौत हो गई। मामलूकों ने उसका जहाज डुबा दिया था। हालांकि इस युद्ध में इजिप्ट के मामलूकों की हालत भी पस्त हो गई थी। वो पुर्तगालियों के अड्डे यानी कोचीन तक जाना चाहते थे, लेकिन आगे नहीं बढ़ पाए। इसके बाद अल्बुकर्क की अगुवाई में 2 फरवरी 1509 यानी आज ही के दिन पुर्तगाली दीव पहुंचते हैं। इस बीच छिटपुट लड़ाइयां चल रही थी, लेकिन दीव पहुंचने के बाद दोनों बेड़ों का सीधा सामना होता है। इस लड़ाई को दीव का युद्ध कहते हैं। सुबह 11 बजे युद्ध शुरू होता है। पुर्तगालियों की स्ट्रेटेजी तय थी। पहला कि हर तरफ से मामलूकों को के जहाजों पर हमला करो और उन्हें डुबाओ। इस जंग में पुर्तगालियों के खुफिया विभाग ने उनकी बड़ी मदद की। दूसरा, उनके जहाज मामलूकों के जहाजों से कहीं बेहतर थे। और तीसरा, गुजरात के गवर्नर मलिक अयाज ने पूरी ताकत से मामलूकों का साथ नहीं दिया। एक और वजह यह थी कि पहले पुर्तगाली गवर्नर फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने इस लड़ाई को पर्सनल ले लिया था। चौल में उसके बेटे की मौत हुई थी। रिटायर किए जाने के बाद भी वो वापस पुर्तगाल नहीं किया, बल्कि लड़ाई में उसने हिस्सा लिया। पुर्तगालियों ने आर पार से लड़ाई लड़ी और आखिरकार पुर्तगाली जीत गए। हालांकि पुर्तगालियों ने दीव पर कब्जा नहीं किया, बल्कि ट्रेड अग्रीमेंट साइन किया और वहां से व्यापार शुरू कर दिया। ट्रीटी में समझौते के तहत पुर्तगालियों को 3 लाख सोने के सिक्के मिले।
चौल की लड़ाई में बंदी बनाए गए सभी पुर्तगाली छोड़ दिए गए। इसके बाद गुजरात के शाहों ने पुर्तगालियों से कई बार समझौते की कोशिश भी की, लेकिन बातचीत विफल रही। अगले साल 1510 में अल्बुकर्क की अगुवाई में पुर्तगालियों ने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा भी छीन लिया। इसके बाद दमन पर भी पुर्तगालियों का नियंत्रण बढ़ता गया। अल्बुकर्क ने 1511 में साउथ ईस्ट एशिया की सबसे खास मंडी कही जाने वाली स्टेट ऑफ मलक्का और 1515 में फारस की खाड़ी पर भी कब्जा कर लिया। इसलिए अल्बुकर्क को भारत में पुर्तगाली ताकत का असली संस्थापक माना जाता है। आगे चलकर पुर्तगालों ने अपनी राजधानी को कोचीन से गोवा ट्रांसफर कर लिया। साल 1504 में हुए कोचीन के युद्ध और 1509 के दीव युद्ध को पुर्तगालियों के लिए टर्निंग पॉइंट माना जाता है। इसके बाद भारत, जिसे तब सोने की चिड़िया कहा जाता था, उसे लूटने की जैसे रेस लग गई। साल 1526 में बाबर ने भारत में मुगल सल्तनत की नींव रखी। भारत में यूरोपियन डोमिनेंस भी बढ़ गई। ईस्ट इंडिया कंपनी, डच, फ्रांसीसी सभी बारी बारी भारत पर कब्जा करते चले गए, लेकिन पुर्तगालियों का शासन भारत की स्वतंत्रता के बाद भी जारी रहा और अंततः साल 1961 में भारत से पुर्तगाली शासन को हटाया गया और गोवा, दमन दीव एवं दादरा और नगर हवेली में भारत का आधिपत्य दोबारा कायम हुआ। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी, हमें कमेंट सेक्शन में बताना न भूलें। आपके साथ फिर हाजिर होंगी मैं कल एक नई कहानी लेकर उस दिन की तारीख से जुड़ी हुई। आप अपना तब तक ख्याल रखें। शुक्रिया।